तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पर आ जाना है। गूगल पर आने के बाद आपको EPFO टाइप करना है। आप किसी भी ब्राउज़र का इस्तेमाल कर लेना, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। आप क्रोम से भी कर सकते हो। यहाँ पर साइट आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल जाएगी। यहाँ पर आपको दिखेगा UAN, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैंने जैसे इस पर क्लिक किया है, क्लिक करते के साथ आप यहाँ देख सकते हो ये ओपन हो गया कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर एक अलर्ट का मैसेज आता है, इसको आपको क्रॉस से हटा देना है, ये मैंने हटा दिया, ठीक है। यहाँ पर अब आपके सामने यह ऑप्शन आता है और यहाँ से आपको लॉगिन होना होता है, ठीक है, साइन इन होना होता है, लॉगिन होना होता है। तो यहाँ पर आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपको अपना UAN नंबर डाल देना है, यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल देना है। यहाँ पर एक कैप्चा आपको नजर आएगा, इस कैप्चा को आपको यहाँ डाल देना है इस जगह पर, और आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ से मैं अपना सभी डाटा डालने के बाद साइन इन पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, मैंने अपना UAN नंबर डाल दिया है, पासवर्ड भी मैंने डाल दिया है, कैप्चा भी डाल दिया है, साइन पर क्लिक करता हूँ। लेकिन आपको एक चीज़ और मैं अवगत करा देता हूँ, बता देता हूँ, यहाँ से अगर आपका पासवर्ड काम नहीं करता है, पासवर्ड आप भूल गए हो, खो गया है, तो आप अपना फॉरगेट पासवर्ड कर लेना, ठीक है। यह वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, जाके आप देख लेना कि फॉरगेट पासवर्ड कैसे करें। इस ऑप्शन पर क्लिक करके करा जाता है, पूरा प्रोसेस वीडियो के माध्यम से आपको मिल जाएगा। SANU GODIYAL पर आप चले जाना चैनल पर, उस पर पूरा वीडियो मैंने बना रखा हुआ देख लेना। तो चलिए मैंने सब कुछ डाटा डाल दिया, साइन इन पर क्लिक कर देता हूं। यहाँ से दोस्तों आपको बता देता हूँ, एक नया प्रोसेस चल रहा है। साइन इन जब आप करते हो तो लॉगिन सेकंड का फैक्टर ऑथराइजेशन का एक आपको आता है। तो यहाँ से आपको जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होता है उसके ऊपर एक ओटीपी आता है, उस ओटीपी को आपको यहाँ डालने के बाद साइन इन करना होता है। मैं आपको पूरा डिटेल से और बता देता हूँ नीचे की तरफ। यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पर वन टाइम जो पासवर्ड मैंने आपको बताया था वो मोबाइल नंबर पर इस पर आ चुका है, उसको यहाँ डाल देना है। और यहाँ पर आपको कैप्चा नजर आएगा, इस कैप्चा को आपको यहाँ डाल देना है, फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो चलिए फटाफट मैं सबमिट कर देता हूँ, यहाँ से लॉगिन हो जाता हूँ। दोस्तों जब आप यहाँ से साइन इन हो जाओगे, लॉगिन हो जाओगे, तो उसके बाद में आपका जो KYC करना है उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज का, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। मैनेज ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपके सामने ऑप्शन आता है यहाँ पर KYC, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपके सामने ये ऑप्शन आता है जहाँ से आप अपना KYC को करते हो। KYC में आपकी मुख्य होती है तीन, यहाँ से बैंक, पैन, पासपोर्ट। आप ओनली इनको जोड़ सकते हो, अपडेट कर सकते हो, लेकिन जो अप्रूव्ड है वह आपकी कंपनी ही आपको करके देगी। ये चीज़ मैं आपको अभी क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। आपका जो डाउट होता है वह यहाँ से खत्म हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से चलिए हम हमारा बैंक को जोड़ते हैं, अपडेट करते हैं। तो बैंक वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। दोस्तों उसके बाद आपको बैंक यहाँ पर जो दिख रहा है इस पर क्लिक करके जैसे ही आप क्लिक करते हो तो ग्रीन कलर का ये हो जाता है। फिर उसके बाद में आपका जो ऑटोमेटिकली ये नाम ले लेता है। नाम को लेने के बाद में आपको करना क्या है, यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है इस जगह पर। जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ सेम वही प्रोसेस आपको दोहराना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको पहले तो नाम ले लेगा, ठीक है, ऑटोमेटिक दिखाएगा, ये ऑटोमेटिक ले लेता है। बैंक अकाउंट बैंक नंबर डाल देना है और यहाँ पर कन्फर्म बैंक अकाउंट में अपना कन्फर्म बैंक अकाउंट नंबर डाल देना। IFSC में बैंक का जो IFSC कोड होता है वह आपको डाल देना, ठीक है। नीचे का जो प्रोसेस होता है वह बाद में खुलता है, उससे पहले आपको ये डाल लेना है। तो चलिए मैं फटाफट ये डाल देता हूँ। डालने के बाद में आपके सामने कुछ इस प्रकार का लिखा आएगा, डॉट डॉट में नजर आएगा। कन्फर्म के अंदर आपको अकाउंट नंबर पूरा नजर आएगा। यहाँ पर निजी पहचान को ध्यान में रखते हुए आपको मैं कुछ नहीं दिखा सकता, ठीक है ना। यहाँ से आईएफएससी कोड डाल दिया हूँ। अब आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पर वेरीफाई आईएफएससी, कोने में आप देखना बहुत गौर से ब्लू कलर का दिख रहा है, इस पर मैं क्लिक करूंगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ बोलता है आईएफएससी को वेरीफाइड करिए, तो ओके पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करके आप आते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। ब्रांच नेम ले लेता है, यहाँ से आपका बैंक का नेम ले लेता है, जो भी बैंक आप इसमें अपडेट करते हो या जोड़ते हो। नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूँ क्योंकि नीचे का प्रोसेस ही अब आगे बढ़ेगा। यहाँ पर एक आपको चौकोर सा दिखता है, मैं आपको दिखा रहा हूँ तीर के निशान से। उसके बाद आपको यहाँ से पर ग्रीन कलर का जो दिखा है इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करके यहाँ पर आते हो तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर एक ओटीपी जाता है। पहले ये डिटेल आपको चेक कर लेनी है, सेम सही है, ठीक है। नीचे की तरफ थोड़ा स्क्रॉल करता हूँ। स्क्रॉल करने के बाद में आपको यहाँ पर दिखता है एंटर ओटीपी, ठीक है ना, यहाँ पर ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पर आपको एंटर ओटीपी की जगह एंटर ओटीपी डाल देना और सबमिट पे क्लिक कर देना। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ से अपना एंटर ओटीपी करके आपको एकदम लाइव दिखा देता हूँ। यहाँ से जैसे आप एंटर ओटीपी करोगे तो आपका डॉट डॉट में नजर आएगा। अब मैं सबमिट पर क्लिक कर रहा हूँ लाइव। अब यहाँ देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर जो आपकी बैंक की केवाईसी है, बैंक अपडेट हो चुका है। यहाँ पर एक मैसेज भी लिखा आ गया है, आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर मैसेज भी आ चुका है। यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हो, bank account number verification is under process and notification has been sent to your mobile, ठीक है। यहाँ से फिर आपको नीचे की तरफ थोड़ा स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ। अगर वो आपकी जो केवाईसी अगर प्रेजेंट में कोई होगी तो यहाँ पर आप शो हो जाएगी ऑलरेडी, ठीक है, चाहे वो पैन की हो चाहे बैंक की हो। यहाँ पर करंट की एक्टिव केवाईसी जो भी आपकी होती है वह नजर आ जाएगी, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करके मैं दिखाता हूँ, जो आप प्रेजेंट में करते हो, अगर आप नए हो तो आपका केवाईसी करते के साथ ही आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा बैंक का। यहाँ पर लिखा हुआ है वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस और आपकी केवाईसी आपको यहाँ मैं दिखा देता हूँ, पूरा प्रोसेस यहाँ पर आपको नजर आ जाएगा, शो कर जाएगा। इस डिटेल के अंदर आप चेक कर सकते हो, आपने बैंक जो जोड़ा है वह नजर आ रहा होगा, डेट वाइज भी नजर आ जाएगा किस डेट को आपने जोड़ा है। यहाँ से हम उन्नीस अक्टूबर 2023 का दिखा रहे हैं रिकॉर्ड। वेरिफिकेशन की जगह आपको दिख रहा होगा वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस। यहाँ पर रिमार्क में कोई स्टेटस अभी नहीं है क्योंकि जब ये इसका काम हो जाएगा यहाँ पर तो यह है आपका pending with employee for digital signature पहले दिखाएगा यहाँ पर पहले, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस आता है, उसके बाद pending with employee for digital signature आता है, उससे पहले और उसके बाद जैसे अप्रूव होगा तो ऊपर की तरफ नजर आएगा, अगर रिजेक्ट होगा तो नीचे की तरफ नजर आएगा, ठीक है ना। ये चीज़ आप याद रखना, मैं तीर के निशान से भी अभी आपको समझाया था। यहाँ से आप देख सकते हो जैसे ही आपकी केवाईसी अप्रूव हो जाती है तो प्रेजेंट में आपको यहाँ पर लिखी आएगी, मैं आपको दिखा देता हूँ इस जगह पर। यहाँ पर name, detail, document, IFSC code, employee का नेम, सबमिट स्टेटस, स्टेटस यहाँ नजर आएगा। और यहाँ से आपको जो साइनिंग होता है, जैसे कि वो ई सिग्नेचर से किया है उसको या डीएससी से सिग्नेचर किया है तो अप्रूव किस प्रोसेस से किया है वह नजर आ जाएगा। स्टेटस में आपको स्टेटस पता कर सकते हो कि अप्रूव्ड लिखा आ गया है। तो इस प्रकार से आपकी जो केवाईसी है वह अप्रूव्ड हो जाती है और यहाँ पर इसका प्रोसेस लिखा जाता है कि आपने जो भी अभी केवाईसी करवाई है वह अप्रूव्ड हो चुकी है। लेकिन अभी जो मैं ये चीज़ प्रोसेस बता रहा हूँ यहाँ पर प्रेजेंट में इस समय अगर रिकॉर्ड चेक करोगे आप करते के साथ ही तो आपको वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस लिखा आएगा। कुछ दिनों के बाद आपको pending with employer for digital signature लिखा आ जाएगा। फिर जाके आप अपना जैसे उसको चेक करेगा तीन चार दिन बाद, दस दिन बाद, वो आपके एम्प्लॉयर के ऊपर डिपेंड करता है, मैं आपको बता सकता हूँ ये चीज़, ठीक है। लेकिन इसको एम्प्लॉयर अपडेट के बाद इसको अप्रूव करने का क्या है, एम्प्लॉयर के पास ही पावर होती है, वही इसको अप्रूव करके देता है। ये चीज़ मैं आपको अभी अवगत करा देता हूँ, ठीक है। जैसे ही ये अप्रूव हो जाएगा फिर जाके आप अपना पीएफ का जो पैसा है उसको आप अप्लाई कर देना। अप्लाई करने के बाद में आपका पीएफ का पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा, जो आपने बैंक दिया था वह अप्रूव्ड हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको मैंने पूरा प्रोसेस बताया और पूरा प्रोसेस समझाया। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और पीएफ से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।